अखिलेश के जेल से निकलते ही इरफान पर FIR. सपा प्रमुख ने अपने विधायक से 40 मिनट तक बातचीत की, बोले सारे मुकदमे झूठे हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्षिता शर्मा और आप देख रहे हैं NAZAR TODAY. सपा प्रमुख Akhilesh Yadav सोमवार को कानपुर पहुंचे थे। उन्होंने जिला जेल में बंद सपा एमएलए इरफान सोलंकी से मुलाकात की। अखिलेश के साथ एमएलए अमिताभ वाजपेयी, एमएलए हसन रोमी, पूर्व एमएलए मुनींद्र शुक्ला, सतीश निगम, एमएलए अतुल प्रधान जी भी मौजूद थे। अखिलेश ने जेल से इरफान से करीब 40 मिनट तक बातचीत की। इस दौरान अखिलेश ने इरफान पर दर्ज मुकदमे और कार्रवाई को झूठा बता दिया। उन्होंने कहा कि पुलिस ने इरफान का फर्जी आधार कार्ड बनवा रखा था। इरफान को न्याय दिलाने के लिए पार्टी संघर्ष कर रही है। वहीं Akhilesh Yadav के जेल से निकलते ही इरफान सोलंकी पर एक और FIR दर्ज हो गई। उन पर बांग्लादेश के रहने वाले रिजवान मोहम्मद को कानपुर में शरण देने का आरोप लगाया गया था। सपा कार्यकर्ता पिंटू ठाकुर और रोमिल के परिजनों को दिलाया न्याय दिलाने का भरोसा किया है। हम आपको बताते चलें, Akhilesh Yadav ने सपा कार्यकर्ता पिंटू ठाकुर के घर जाकर उनसे भी मुलाकात की थी। इस दौरान करीब 20 मिनट तक बातचीत हुई। अखिलेश ने उनका हालचाल जाना। पिंटू ठाकुर ने ईवीएम के विरोध में मार्च के महीने में लखनऊ में विधानसभा के बाहर आत्मदाह का प्रयास किया था। इलाज के बाद उनकी जान बच पाई। Akhilesh Yadav ने पिंटू ठाकुर से मुलाकात के दौरान कहा कि आत्मदाह करना किसी समस्या का हल नहीं है, किसी भी कार्यकर्ता को ऐसा करना नहीं चाहिए। पिंटू के परिजनों से मिलने के बाद वहीं मृतक छात्र रोमिल के घरवालों से भी मुलाकात की। उन्होंने न्याय दिलाने का भरोसा दिलाया। वहीं बलवंत की पत्नी ने Akhilesh Yadav से मांगी थी मदद। हम आपको बताते चले, Akhilesh Yadav सपा कार्यकर्ता पिंटू यादव के घर आने से पहले कानपुर देहात के सोरैया गांव गए थे। यहां उन्होंने पुलिस कस्टडी में मारे गए बलवंत के पिता और पत्नी से मुलाकात की थी। उन्होंने मृतक के परिजनों के लिए सरकार से एक करोड़ मुआवजे का और पत्नी को सरकारी नौकरी देने की मांग की है। बलवंत की पत्नी शालिनी ने रविवार को अखिलेश को लेटर लिखकर मदद मांगी थी। शालिनी ने खुद लेटर में लिखा था कि मैं आपकी छोटी बहन हूँ, आपको मेरी मदद करने के लिए मेरे घर आना होगा। मेरे पति को पुलिस हिरासत में मार दिया गया था। मेरी निवेदन है कि आप मेरे घर आए, मेरी आवाज़ को बुलंद करें। मेरे पति की मौत के मामले में मुझे न्याय दिलाने के लिए मेरे साथ खड़े हों, मैं आपकी आभारी रहूंगी। अखिलेश बोले, बलवंत की मौत के लिए पुलिस जिम्मेदार है। बलवंत के परिजनों से मुलाकात के बाद Akhilesh Yadav ने कहा कि सरकार हर उस आदमी की जुबान बंद कर देती है जो जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाता है।
पुलिस वाले परिवार के सामने बहुत निर्दयी होके बलवंत को पीट रहे थे। उसे इतना पीटा जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। इस घटना में उसकी जान चली गई। पूरी घटना एक साजिश है। इस घटना के लिए पुलिस पूरी तरह से जिम्मेदार है। जो कार्रवाई हुई है हम उतने से संतुष्ट नहीं हैं। कस्टोडियल डेथ में पुलिस नंबर वन है। अखिलेश की ऐसी कार्रवाई पहले भी हुई है, लेकिन सवाल ये उठता है कि पुलिस हिरासत में मौत की घटना रुक क्यों नहीं रही है। मैं आपको बता दूं, ऐसी घटना इसलिए नहीं रुक रही है क्योंकि सरकार की नीयत ही साफ नहीं है। क्योंकि सरकार झूठे मुकदमे लगाना, झूठा फसाना देना, वसूली करना चरम सीमा पर लूट और भ्रष्टाचार है। कस्टोडियल डेथ में यूपी नंबर वन है। भाजपा सरकार में ये आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अब देखना ये होगा कि Akhilesh Yadav मृतकों को न्याय दिला पाएंगे और क्या यूपी सरकार का अगला स्टैंड क्या होता है। तब तक के लिए देखते रहिए NAZAR TODAY.